हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel seed IT solution. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों TCS smart Hiring 2021 के बारे में। फाइनली दोस्तों TCS ने NQT के बाद स्मार्ट हायरिंग के डेट लॉन्च कर दिए हैं, जिसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 10 फरवरी है। 10 फेब के पहले आपको इसके लिए अप्लाई कर देना है। दोस्तों आप जब इसके लिए अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे दो दो registration के फॉर्म फिल करना है। एक तो आपको TCS NQT का फॉर्म फिल करना है, दूसरा आपको TCS स्टेप का फॉर्म फिल करना है। ऐसे में अगर आप TCS NQT के लिए पहले ही रजिस्टर कर चुके हैं तो आपको दोबारा रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है। आपने जब रजिस्टर किया था तो उस समय आपके मेल पे एक NQT का registration आईडी आया होगा, उसे आपको कॉपी करना है और जब आप TCS स्टेप का फॉर्म फिल करेंगे तो वहां पे आपको उसे यूज करना है। तो किस तरीके से इसका यूज करना है आगे की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात कर रहे होंगे, सारे सिलेक्शन के प्रोसेस के बारे में, सारे Eligibility क्राइटेरिया के बारे में बात कर रहे होंगे। लेकिन इसके पहले अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा दोस्तों, जहां पे आपको इस तरह के इंफॉर्मेशन, फ्री कोर्सेज से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और internship से रिलेटेड अपडेट हमेशा मिलते रहते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप TCS smart Hiring के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे TCS की इस ऑफिशियल वेबसाइट में और आप यहाँ पे देख सकते हैं registration क्लोज हो जाएगा 10 फरवरी को, तो 10 फेब के पहले आपको रजिस्टर कर लेना है। और जो यहाँ पे टेस्ट का डेट है वो है 18 और 19 फेब, 18 और 19 फरवरी को ये टेस्ट होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे जो टेस्ट का डेट मेंशन है ये TCS NQT का डेट मेंशन है। अगर आपको ये कंफ्यूजन आ रहा है कि TCS NQT और इसका टेस्ट डेट सिमिलर है तो दोस्तों ये सेम एग्जाम ही होने वाला है, इस वजह से आपको यहाँ पे सेम डेट देखने के लिए मिल रहा है। अब अगर बात कर ले दोस्तों कि इसके लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल है तो यहाँ पे इन्होंने बताया है अगर आप बीएससी कर रहे हो, बीसीए कर रहे हो, बीवोक कर रहे हो या फिर बीसीएस के स्टूडेंट हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप 2021 बैच में पास आउट होने वाले हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा 2020, 2022 के स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, या फिर अगर आप बी बीटेक कर रहे हैं तो भी आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों कई सारे लोगों को ये कंफ्यूजन आएगा कि TCS NQT और स्मार्ट हायरिंग में क्या डिफरेंट है। तो दोस्तों TCS NQT basically एक टेस्ट है जिसके माध्यम से आप TCS के डिफरेंट जॉब रोल पे अप्लाई कर सकते हो, जैसे कि TCS digital, TCS N Ninja, TCS smart hiring. तो बेसिकली दोस्तों जब आप TCS NQT देते हो तो उसके बाद आपके पास एक स्कोर कार्ड आता है और उस स्कोर कार्ड के बेसिस पे आप TCS के डिफरेंट जॉब रोल पे अप्लाई कर सकते हो। लेकिन हर जॉब रोल का अपना अपना एक क्राइटेरिया होता है, जैसे कि अगर आप TCS Ninja या फिर TCS Digital के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पास एक TCS NQT का डिसेंट स्कोर होना चाहिए। इसके अलावा उनकी Eligibility क्राइटेरिया होती है जो कि क्वालिफिकेशन के बेसिस पे होती है। मतलब कि TCS Ninja और TCS Digital पे अप्लाई करने के लिए अगर आप बी बीटेक के स्टूडेंट हो, एमसीए के स्टूडेंट हो, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास TCS NQT का स्कोर है लेकिन अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हो तो आप उस हायरिंग पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे।
ऐसा नहीं है दोस्तों कि अगर आपके पास TCS NQT का स्कोर है तो आपको जॉब नहीं मिलेगा, लेकिन दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले भी वीडियो पे बताया था कि TCS NQT के माध्यम से TCS डिफरेंट कंपनियों के साथ भी टाई अप कर रहा है और अगर वो कंपनियां ये मांग करती हैं कि उन्हें बीएससी के स्टूडेंट चाहिए, बीसीए के स्टूडेंट चाहिए, तभी आप उन जॉब रोल के लिए अप्लाई कर पाओगे। लेकिन TCS Digital पे या फिर TCS Ninja पे ऐसा बीएससी स्टूडेंट आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों अगर आप TCS पे ही जॉब करना चाहते हो तो उस केस में आपने अगर बीएससी किया है, बीसीए किया है, तो आपको स्मार्ट हायरिंग के थ्रू जाना पड़ेगा। आपको TCS NQT पे एक डिसेंट स्कोर लाना पड़ेगा, फिर स्मार्ट हायरिंग के थ्रू आप TCS पे जॉब पा पाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने बताया कि अगर आप बीएससी, बीसीए, बीसीएस, बीवॉक के स्टूडेंट हो तो आपके लिए ये हायरिंग होने वाली है जो कि TCS के लिए है। यहाँ पे एक और चीज़ इन्होंने मेंशन की है दोस्तों कि अगर आप इस पे अच्छे से परफॉर्म करते हो तो आपको TCS इग्नाइट में भी मौका मिलेगा। बेसिकली दोस्तों अगर आप अच्छा डिसेंट स्कोर लेके आओगे तो TCS की तरफ से जो भी ट्रेनिंग होती है जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे रहती है, जैसे कि machine learning, artificial intelligence, blockchain पे, इस पे आपको इनके तरफ से ट्रेनिंग मिलेगी और आपको आगे हायर पैकेज भी ऑफर हो सकता है। अगर आप computer science, IT, chemistry, electronics, maths के फील्ड के हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आने पे दोस्तों आपको यहाँ पे registration का भी प्रोसेस देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप इसके लिए रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे दो पोर्टल पे रजिस्टर करना होगा, NQT registration करना होगा और उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पोर्टल registration करना होगा। तो किस तरीके से registration करना है ये हम आगे की वीडियो पे देखते हैं और बाकी सारी चीज़ों को हम पहले यहाँ पे जान लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर बात कर लें कि टेस्ट के डिटेल के बारे में, तो यहाँ पे आपसे टोटल 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन दोस्तों वर्बल एबिलिटी, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी पे बेस्ड होने वाले हैं। 80 क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछे जाएंगे जिसके लिए आपको 2 आवर्स का टाइम मिलेगा, 120 मिनट्स का आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा। बात कर लें Eligibility क्राइटेरिया की, तो अगर आपका 10th, 12th और ग्रेजुएशन में 50% या उससे एबव है तो आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपका करंट बैकलॉग, एक करंट बैकलॉग है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। आपका दोस्तों जो गैप है वो 2 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। और यहाँ पे इन्होंने एज का भी यहाँ पे इन्होंने Eligibility बताया कि अगर आप 18 से 28 ईयर के हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एक और चीज़ दोस्तों, अगर आपको कोई भी डाउट है तो इनके FAQ section पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप कोई भी डाउट पूछने के पहले एक बार जरूर इनके FAQ section पे विजिट करिएगा, आपको सारे आंसर्स यहाँ पे ऑलमोस्ट मिल जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने डेट बताया है कि 18 और 19 को ये NQT टेस्ट होने वाला है। इसके बाद यहाँ पे इन्होंने ईयर ऑफ पासिंग की 2021 के स्टूडेंट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, ये बताया। फिर इन्होंने बताया दोस्तों कि NQT और TCS smart Hiring में क्या डिफरेंट है। तो बेसिकली यहाँ पे इन्होंने वही बताया दोस्तों कि NQT जो है ये एक टेस्ट है जिसे आपको देना है, जिसके माध्यम से आप T TCS smart hiring के लिए अप्लाई कर पाओगे। इसके लिए अलावा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि जब आप registration करोगे तो उस समय आपको NQT registration number की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसको किस तरीके से फिल करना है आगे मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। इसके अलावा आप यहाँ पे और भी क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे देख पाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया कि आप जब registration कर लोगे तो आपके पास हॉल टिकट आएगा और हॉल टिकट एक तरीके से दोस्तों आईडी कार्ड होता है। तो दोस्तों आप जब एग्जाम देने के लिए TCS NQT का एग्जाम देने के लिए TCS digital के किसी सेंटर पे जाओगे तो आपको वो हॉल टिकट दिखाना होता है। तो ये जो हॉल टिकट है दोस्तों वो आपको आपके ईमेल पे भेज दिया जाएगा। इन्होंने यहाँ पे बताया है दोस्तों कि जब भी आपका एग्जाम होने वाला है उसके कुछ घंटों पहले या कुछ दिन पहले आपको आपके ईमेल पे हॉल टिकट मिल जाएगा। तो आपको ईमेल पे दोस्तों ये हॉल टिकट भेज देंगे। ऐसे में अगर आपको हॉल टिकट नहीं मिल पाता है, 48 घंटे पहले तक अगर आपको हॉल टिकट नहीं मिल पाता है तो यहाँ पे इन्होंने असिस्टेंस के लिए यहाँ पे नंबर भी दिया है और ईमेल आईडी भी दिया है जिस पे आप अपने जो भी डाउट है उसे पूछ भी सकते हैं। तो अब हम दोस्तों registration प्रोसेस पे आते हैं और देखते हैं किस तरीके से आपको इसके लिए रजिस्टर करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे NQT के लिए रजिस्टर करना है, जिसके लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आप आ जाएंगे TCS IN की इस ऑफिशियल वेबसाइट में। यहाँ पे आपको registration का ऑप्शन मिलेगा, आपको रजिस्टर नाउ पे यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आ जाएगा। अगर आप दोस्तों TCS NQT के लिए पहले ही रजिस्टर कर चुके हो तो आपको दोबारा यहाँ पे registration करने की ज़रूरत नहीं है। आपको आपके ईमेल पे TCS NQT का एक registration नंबर मिल जाएगा, आपको सिर्फ उसकी ज़रूरत है। तो अगर आप यहाँ पे दोस्तों नए यूज़र हो जिसने कभी रजिस्टर्ड नहीं किया है तो आपके सामने जो फॉर्म आएगा उसे आपको फिल कर देना है। जैसे ही आप इसको फिल कर दोगे, आप जब अपने ईमेल पे आके देखोगे तो आपको यहाँ पे TCS NQT की तरफ से एक मेल मिलेगा और आपको यहाँ पे TCS NQT का एक registration नंबर मिलेगा जिसे आपको आगे के फॉर्म को फिल करते समय यूज़ करना होगा। तो दोस्तों आप पहले तो इस TCS NQT के फॉर्म को फिल कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पे नीचे आके देख पाओगे, यहाँ पे आपको नेक्स्ट स्टेप TCS dot com का एक और लिंक मिल रहा है जिस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म यहाँ पे आने वाला है। यहाँ पे आपको रजिस्टर नाउ का बटन मिल रहा है जिस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों अब आपको यहाँ से IT वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, BPS ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने एक सिंपल सा फॉर्म आ जाएगा जिसे आपको फिल करना होगा, जिसके लिए आपको अपना name, date of birth, gender, email ID, मोबाइल नंबर, इंस्टीट्यूट का नाम, ये बेसिक डिटेल यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपको NQT का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं डालना है, इसे हम आगे फॉर्म को फिल करते समय डालेंगे। एक बार रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन कर लेने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आने वाला है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म का एक लिंक मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कर लेंगे आप तो आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आने वाला है जहाँ पे आपको फिर से कुछ डिटेल डालना है। जैसे आपको आप पे अपना पर्सनल डिटेल, अपना एकेडमिक डिटेल, जैसे कि टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तक का जो डिटेल है वो आपको डालना होगा। आपको अपना वर्क एक्सपीरियंस डिटेल, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो आप यहाँ पे नो सेलेक्ट करेंगे और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को पहले तो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। तो दोस्तों जब आप इस पूरे फॉर्म को फिल कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई फॉर ड्राइव पे जाना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको टेस्ट का डेट सेलेक्ट करना है, तो आप यहाँ पे 18 या 19 में से एक सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आपका नियरेस्ट TCS ऑफिस है उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और आपका जो TCS NQT का रेफरेंस आईडी था उसे आपको यहाँ पे डाल के अप्लाई बटन पे क्लिक कर लेना है। अप्लाई कर लेने के बाद दोस्तों आपको ये मैसेज मिलेगा you have applied for recruitment drive और आपका रजिस्ट्रेशन इस पर्टिकुलर ड्राइव के लिए सक्सेसफुल हो जाएगा और बाकी का इन्फॉर्मेशन आपको आपके ईमेल के माध्यम से पता चल जाएगा। अब आपको दोस्तों TCS NQT का टेस्ट देना है जो आपने 18 या 19 को चूज़ किया है और उसके बाद आगे का इन्फॉर्मेशन आपको ईमेल के माध्यम से बताया जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा दोस्तों, जहां पे आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन internship से रिलेटेड और फ्री कोर्सेज से रिलेटेड रेगुलर मिलते रहते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Thank you.